हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आज मैं एक और कहानी लेकर आया हूं, उम्मीद करता हूं पसंद आएगी। अगर कहानी पसंद आए तो जरूर चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। चलिए शुरू करते हैं। आज की कहानी है चार मोमबत्तियां। मित्रों, रात का समय था, चारों तरफ सन्नाटा पसरा हुआ था। नजदीकी एक कमरे में चार मोमबत्तियां जल रही थीं। एकांत पाकर आज वे एक दूसरे से दिल की बात कर रही थी। चार मोमबत्तियों में से पहली मोमबत्ती बोली, मैं शांति हूँ, पर मुझे लगता है अब इस दुनिया को मेरी जरूरत नहीं है। हर तरफ आपाधापी और लूट मार मची हुई है, मैं यहाँ अब और नहीं रह सकती। और ऐसा कहते हुए कुछ देर में वो मोमबत्ती बुझ गई। दूसरी मोमबत्ती बोली, मैं विश्वास हूँ और मुझे लगता है झूठ और फरेब के बीच मेरी भी यहाँ कोई जरूरत नहीं है, मैं भी यहाँ से जा रही हूँ। और दूसरी मोमबत्ती भी बुझ गई। तीसरी मोमबत्ती भी दुखी होते हुए बोली, मैं प्रेम हूँ, मेरे पास जलते रहने की ताकत है, पर आज हर कोई इतना व्यस्त है कि मेरे लिए किसी के पास वक्त ही नहीं। दूसरों से तो दूर लोग अपनों से भी प्रेम करना भूलते जा रहे हैं। मैं ये सब और नहीं सह सकती, मैं भी इस दुनिया से जा रही हूँ। और ऐसा कहते हुए तीसरी मोमबत्ती भी बुझ गई। वो अभी बुझी ही थी कि एक मासूम बच्चा उस कमरे में दाखिल हुआ। मोमबत्तियों को बुझे देख वह घबरा गया, उसकी आंखों से आंसू टपकने लगे और वह रुआंसा होते हुए बोला, अरे तुम मोमबत्तियां जल क्यों नहीं रही? तुम्हें तो अंत तक जलना है। तुम इस तरह बीच में हमें कैसे छोड़ के जा सकती हो? तभी चौथी मोमबत्ती बोली, प्यारे बच्चे घबराओ नहीं, मैं आशा हूं और जब तक मैं जल रही हूं हम बाकी मोमबत्तियों को फिर से जला सकते हैं। उद्धरण चिन्ह। ये सुन बच्चे की आंखें चमक उठी और उसने आशा के बल पे शांति, विश्वास और प्रेम को फिर से प्रकाशित कर दिया। मित्रों, जब सब कुछ बुरा होते दिखे, चारों तरफ अंधकार ही अंधकार नजर आए, अपने भी पराये लगने लगे, तो भी उम्मीद मत छोड़िए, आशा मत छोड़िए, क्योंकि इसमें इतनी शक्ति है कि ये हर खोई हुई चीज आपको वापस दिलवा सकती है। अपनी आशा की मोमबत्ती को जलाए रखिए, बस अगर ये जलती रहेगी तो आप किसी भी और मोमबत्ती को प्रकाशित कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी चार मोमबत्तियों की कहानी।